हलो माई दियर एडिपेंस, हलो स्टुएंट्स, वल्कम टो एडिपेंस्टार तो आज के सेशन में हमी बहुत इंपोर्टेंट बात करने वाले हैं आज हम बात करेंगे मैंटर्शिप एंड मॉनिटरिंग की कि यह क्यो इंपोर्टेंट है इसके benefits क्या-क्या होते हैं इसके बिना भी क्या result achieve किये जा सकते हैं और क्या इसको साथ में लेके जो result आप achieve करोगे क्या वो सच मुझ में बहतर होंगे इन सब बातों पर आज हम discuss करेंगे point to point discuss करेंगे कीन में होता क्या-क्या है इसके effects क्या-क्या है इन सारी बातों को लेके आज हम session में बात करने वाले हैं और जो भी आप लोगों की curious हो तो वो आप हमें कैसे पहुचा सकते हो आप नीचे comment कर सकते हो हमारे वीडियो उस पर की sir हमें ये problem है आप बताईए हम जरूर उसका समाधान देंगे तो बात समझ गए आप अब यहां पर बचो बात समझ दे वाली है सबसे पहले तो मैं उन लोगों को बता देता हूँ जो भी लोग नए है जिन्हों ने अभी तक channel subscribe नहीं किया है please click on the subscribe button and don't forget to click on the bell icon तो समझ गया है आप यहां आप चलो session में चलते सबसे पहला question आपके दिमाग में यही आता है कि sir mentorship monitoring क्या है क्यों important है यह सब बात है आप मुझे बताओ तो सबसे पहले एक बात बताओ मुझे आप पढ़ रहे हो बहुत अच्छा पढ़ रहे हो लेकिन कभी कभी क्या होता है कि आप down जा रहे होते हो कभी कभी आप बहुत अच्छा कर रहे होते हो मतलब एक balance जो है वो आप नहीं बना पाते है कि यार में को कब अपनी performance में कितना boost up करना है यह सब बाते आप खुद से नहीं कर पाते है इसके लिए आपको एक guidance की ज़रत होती है और वो जो guidance आपको दी जाती है उसको बोला जाता है mentorship अब monitoring का भी मतलब होता होगा कुछ ना कुछ तो इन सब चीजों को जो देखा जाता है कि आप कैसा perform कर रहे हो क्या performance चल रही है ये सब बाते क्या होती है बच्चो monitoring दोनों का simultaneous use ही आपको एक बहतर result दे सकता है अगर आप कहाली monitoring monitoring करते रहो लेकिन उसका कोई solution ना दो तो कोई benefit नहीं देखेगा बच्चो आपको और खाली आप mentorship mentorship करते रहो लेकिन हकीकत क्या है बच्चे की बच्चे के बारे में problem जानी जाए बच्चे के बारे में पता किया जाए कि आप लोग कहां पर लेक कर रहे हो और उसके according आपको guidance दी जाए that is pure called mentorship and monitoring बात समझ गए आप अगर मैं बात करूँ तो सबसे पहला step होता है monitoring then second step होता है mentorship बात समझ अब इसके बाद ये बात तो आपको समझ आ गई सर हमारे जमाब में वाली बात तो बैठ गई कि सर mentorship क्या होती है और monitoring क्या होती है अब mentorship के अंदर क्या क्या चीज़ें आती है बो भी सर बता दीजिए देखो सबसे पहले चीज़ें कि आपकी performance को analyze करेके आपको guidance दे ना that is called mentorship अब उसके अंदर क्या क्या चीज़ें होती है देखो बचे आप सबसे पहले जब कभी भी जेई नीट की तयारी करने जाते हो या start करते हो तो जेई नीट का slay was बहुत बड़ा है इसको आपको एक अच्छे से समझना पड़ता है मतब इसके लिए आपको एक path की जरौत होती है अब उस path को कैसे design किया जाता है वो mentor का का काम होता है कि आपके लिए वो path कैसे design किया हुआ क्या हर बच्चा same path पे चल सकता है नहीं किसी के लिए ups and downs जादा होंगे किसी के लिए कम होंगे क्योंकि हर किसी का दिमाग same level पे नहीं बात समझो अब mentorship के अंदर क्या होता है कि आपके जैसे suppose करो test में number जो आए उनको आपके mentor ने analyze किया कियार किस chapter में आपके marks कम आ रहे हैं और फिर आपसे उसकी reason जाने और फिर आपको guide किया dad is called pure mentorship कियार आपको guidance जो है वो आपकी customized मिल रही है ये आपकी बच्चो mentorship होती अब देखो अगर मैं बात करूँ तो सबसे और second question आपके दिमाख में आती है ये जो फोटो देख रहे हो ये सबसे बड़ा उधारन है mentorship का देखो ये जो है अरजुन को द्रोनाचारे जो है वो एक तयार कर रहे हैं मतलब गुरू जो है वो सबसे बड़ा माचार उसके लिए उन्होंने एक फोटो लगाई मतलब अपने अंदर माना की नहीं यार ये चीज मेरे गुरू के according सानिद्य में रहे कर उन्होंने किया तो तभी तो उन्हें एक अच्छी उपाधी मिल पाई बात सम्झे तो देखो ममी बापा तो mentorship आपकी मतलब फादर तो mentorship mentor है ही है क्यों कि उन्होंने आपको देखा है आपको analyze कि आप कितना पढ़ पाते हुए ये सब बाते वो जानते और एक जो mentor आपको कौन हो सकता सबसे बड़ा आपका teacher हो सकता आपका जो guru है वो हो सकता है अब देखो यार हमें पता ही कि यार जेही कैसे clear करना है आप लोगों को तो हमने काफी सारे बच्चा भी last years में देखे भी आपने की select हुए है तो उनके experience के according हमें पता रहता है कि यार कौन सा बच्चा क्या problem face कर रहा होता है कौन सा chapters के खमजोर है और अब इसको क्या guidance दी जाए दिस इस कॉल्ड प्योर mentor ठीक है बात समझ में आई यह आपको mentor कौन कौन हो सकता है अब बात समझ में आती है कि सर monitoring क्या होती है देखो monitoring ऐसे होती है यह नहीं कि आप पे 24 गंटे निगा रखी जाए बात समझ में आपको अफलाइन टेस्ट देते हो एक प्रॉपर अच्छे वेब है तो आप उस टेस्ट में आपके मार्क साहे कौन से चैप्टर के question आपने सही करें कौन से चैप्टर के रॉंक करें इन सब की performance को analyze करके आपको क्या दी जाती है guidance दी जाती है और इसी के अंदर आपको monitor किया जाता है अगर मैं ATP star की बात करूँ के अंदर M square का एक feature है mentorship and monitoring उसके अंदर आपको customized plan दिये जाते हैं कि आप अभी यह कर लो फिर हम 15 days बाद monitor करेंगे कि आपको कितना आया है तो दिस इस कॉल्ड M square जो बहुत कम जगे आपको मिलेगा मतलब और फर्स रॉप और इंडिया हम ही लेके आयते M square का जो मतलब feature है mentorship and monitoring इन जहीं फिल्ट ठीक है बात समझ गया अब बात समझ में आती है कि mentoring and monitoring कैसे वक करती तो मैं आपको इसका पूरा feature भी बताई दिया है कि आपकी जो आपकी जो guidance है आपकी जो performance है उसको स्टार्टिंग से analyze किया जाता है कि आप day 1 से कैसा चल रहे हो कितना आपने lectures देखी है कितना आपने perform किया है पिर आपकी test performance क्या आ रही है तो उसके according एक पूरा performer बन के आता है कि आप कहा लेक कर रहे हो क और यह सब चीजे बच्छो एक feature के साथ ही एक best platform के साथ ही करी जा सकती है तो कि जहां हम आपको एक properly analyze कर प्राइब कि आप लोगों का कैसा performance सल रहा है देखो analyze दो टाइप से होता है तो आपको आपके दो समय से सवाए हाँ ठीक है तू यह भी कर ले हो जाएंगे अच्छे म सब्सक्राइब करने चीज यह चीज आपको फॉलो करोगे तो आपका सेहत सुधरेगी यह सब चीजे बच्छो सेम चीजे ही हमारे इस फिल्ड में समझ गया अब मैं आपको बात कर लेता हूं कि इनके जो M2 जो अपना feature है यह आप मैं बात करूँ को मैंटरिंग से कितने रिजल्ट एटीवी स्टार ने क्रियेट करें तो बच्छो यहां पर देखो जेए के रिजल्ट साब देख रहे हो और एक बहतर रिजल्ट बच्छो आप यहां पर देख लो सौरब राजा का देख लो आप एया 249 695 अपॉन 720 तो आप देख रहे हो कि यार मैंटर्शिप वाला हो कि यार नहीं मेरी परफॉमेंस यह है तो इससे बेटर कैसे की जा सके तो मेरा पहला बैक्ग्राउंड जो है वो भी तो अनेलाइस किया जाए तभी तो मैं आपको क्या कर पाऊंगा मैंटर कर पाऊंगा बास समझ गये कहा तक किलियर है फंडा तो बच्छो यह जो समझे एम स्कॉयर का बहतरीन मतलब आप समझे होंगे कि किस विहाब पर आपको मॉनीटर किया जाए देन आपको मैंट और किया जाए बास समझ गया जाए और जो भी आपके कोई डाउट सम्भाप कमेंट सेक्शन में मुझे बता सकते हो ऐसे ही अमेजिंग सेशन में आपक दोस्तों के साथ शेर कीजिएगा इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा थैंक यू अल अफ यू